So let us start with determinants. तो आपकी स्क्रीन में एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, कहा जा रहा है कि प्रूव करो इसकी वैल्यू जीरो है, प्रूव करो इसकी वैल्यू जीरो है। I will be giving you two minutes time. पहले सोचिए कि क्यों है इसकी वैल्यू जीरो, तो फिर हम इसके सॉल्यूशंस पे आते हैं। स्टूडेंट्स स्टार्ट। चलिए स्टूडेंट्स, होपफुली आप लोगों ने अटेम्प्ट किया होगा इसको। देखिए, कहा जा रहा है कि प्रूफ कीजिए इसका आंसर जीरो है। मैंने आपको क्या पढ़ाया हुआ है कि जब कभी कोई डिटर्मिनेंट की शक्ल थोड़ी खतरनाक सी हो, आप देख सकते हैं बड़ा डेंजरस सा लग रहा है, ऊपर से वो डिटर्मिनेंट सिमेट्रिक हो, तो आप देखिए ये सिमेट्रिक क्यों है, क्योंकि भाई जो यहां पर है वही यहां पर है, जो यहां पर है वही यहां पर है, जो यहां पर है वही यहां पर है, तो ये सिमेट्रिक डिटर्मिनेंट है। जब कोई डिटर्मिनेंट थोड़ा खतरनाक हो और सिमेट्रिक हो, अक्सर वो दो टुकड़ों में बांटा जा सकता है, यानी we can write this determinant as the product of two determinants. तो वो मेरी बात को आप ध्यान में रखते हुए हम इसका सॉल्यूशन बनाने की कोशिश करते हैं।
अब स्टूडेंट्स, ये जो प्रोडक्ट ऑफ डिटर्मिनेंट्स में तोड़ने की कला है ये आसानी से नहीं आती। इसके लिए आपको तपस्या करनी पड़ेगी, रोज पढ़ना होगा, नंबरों से खेलना होगा, पढ़ाई से प्यार करना होगा। तो आइए शुरू करते हैं कि भाई किस तरह से इस क्वेश्चन को प्रूव करेंगे। हाँ जी, चलिए भाई, अब as this question can be written in the product of two determinants, so let us see how come when we can do that. अब सपोज कीजिए भाई, देखिए यहाँ टू आ रहा है, मैं यहाँ पे वन लिखूं, इधर वन लिखूं, तो वन इंटू वन वन हुआ। अब सपोज कीजिए मैं यहाँ वन लिखूं और यहाँ वन लिखूं, तो डिटर्मिनेंट्स को हम सीख चुके हैं कि मल्टीप्लाई कर सकते हैं, one into one one plus one into one one, one plus one two हो गया, ये मैच हो गया। अब मेरे भाई बंधुओं, यहाँ पे मैं सपोज करो जीरो लिखूं, यहाँ पे देखते हैं अभी क्या करते हैं। क्यों यहाँ पे कुछ भी लिखोगे तो उत्तर क्या आएगा, जीरो ही आएगा ना। तो हमारा ये पहला ऑब्जेक्ट जो है ये तो मैच कर गया है, one into one one plus one into one one और जीरो, मतलब आंसर आ गया टू। अब मेरे भाई मेरे को alpha plus beta gamma plus delta बनाना है। मैं यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा लिख दूं, यहाँ पे गामा प्लस डेल्टा लिख दूं और यहाँ पे जीरो लिख दूं, तो फिर देखिए alpha plus beta into one alpha plus beta हो गया, gamma plus delta into one gamma plus delta हो गया, तो ये मेरा दूसरा ऑब्जेक्ट ये भी मैच कर गया, या ये वाला ऑब्जेक्ट मेरा ये मैच कर गया, किया ना मैच, इसको इससे ये मैच, इसको इससे ये मैच, है ना, है ना, है ना। अब आप कह रहे होंगे कि ये हम किस तरह से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, आइए देखते जाइए जरा क्या सीन बनता है। सपोज कीजिए कौन सा मैच हो रहा है वो बाद में देखते हैं। ये तो पक्का मैच हुआ ना, one into one plus one into one, ये टू मैच हो गया, है ना। और alpha plus beta into one, alpha plus beta आ गया, gamma plus delta into one, gamma plus delta आ गया, ये मैच हुआ या ये मैच हुआ, देखते हैं कौन मैच हुआ। अब सपोज कीजिए यहाँ पे मैं अल्फा बीटा लिखूं, यहाँ पे मैं गामा डेल्टा लिखूं और यहाँ पे जीरो लिखूं, तो भाई alpha beta into one plus gamma delta into one, मेरे ख्याल से ये भी मैच हुआ है, है ना जी। अब मेरे भाई बंधुओं, जैसे मैट्रिक्स मल्टीप्लाई करते हैं हम उसके हिसाब से चलते हैं। इसको इससे मल्टीप्लाई किया टू मैच, अब इसको इधर से मल्टीप्लाई करें ये आना चाहिए। मैं यहाँ पे लिखता हूं सपोज कीजिए गामा प्लस डेल्टा और यहाँ पे लिखता हूं अल्फा प्लस बीटा, देखते हैं सही कर रहे हैं कि गलत कर रहे हैं। अब भाई आ, वन हुआ गामा प्लस डेल्टा से मल्टीप्लाई गामा प्लस डेल्टा आ गया, वन हुआ अल्फा प्लस बीटा से मल्टीप्लाई अल्फा प्लस बीटा हो गया, तो ये भी मैच हो गया, ये भी मैच हो गया। अब यहां पर अगर मैं लिखूं भाई गामा डेल्टा और अल्फा बीटा, तो देखते हैं क्या मैं सही कर रहा हूं। भाई one into gamma delta gamma delta हो गया, plus one into alpha beta alpha beta, alpha beta भी हो गया, ये भी मैच हो गया। अब अब ये तुम सोच रहे होगे ये उल्टा पुल्टा क्यों लिखा है, यहाँ पे alpha plus beta gamma plus delta, यहाँ पे गामा प्लस डेल्टा पहले लिखे अल्फा प्लस बीटा बाद में लिखे, तो देखते हैं क्या हो रहा है। अब भाई इसको इससे मल्टीप्लाई किया ये आ गया। अब जरा ये देखिए क्यों लिखा, क्योंकि मैंने इसको ध्यान रखा। Alpha plus beta gamma plus delta से मल्टीप्लाई हुआ alpha plus beta into gamma plus delta plus gamma plus delta alpha plus beta से मल्टीप्लाई हुआ तो alpha plus beta into gamma plus delta, ये कितने टाइम्स आ गया, टू टाइम्स हो गया, ये भी मैच हो गया है। अब इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो alpha plus beta into gamma delta, alpha plus beta into gamma delta plus gamma plus delta into alpha beta, ये भी मैच हो गया है। अब मेरे भाई बंधुओं अल्फा बीटा वन से मल्टीप्लाई हुआ प्लस गामा डेल्टा वन से मल्टीप्लाई हुआ, ये मैच हो गया। Alpha beta gamma plus delta से मल्टीप्लाई हुआ, gamma delta alpha plus beta से मल्टीप्लाई हुआ, ये मैच हो गया। और मेरे को भाई साहब अब एक लास्ट ऑब्जेक्ट देख रहा है, अल्फा बीटा गामा डेल्टा से मल्टीप्लाई हुआ, alpha beta gamma delta plus gamma delta alpha beta से मल्टीप्लाई हुआ, alpha beta gamma delta two times alpha beta gamma delta आ गया। तो यहाँ पे मैं जीरो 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 लिख दूं तो आप देख सकते हैं कि somehow I am able to write this determinant as the product of two determinants. मानते हैं ना? और जरा देखिए इसकी एक पूरा कॉलम जीरो, इसका पूरा एक जीरो, रो जीरो, तो आंसर इसका क्या आएगा? जीरो, आंसर आएगा जीरो। तो शिक्षा क्या हुई? शिक्षा ये हो रही है कि जब कभी कोई डिटर्मिनेंट गंदा हो और सिमेट्रिक हो तो अक्सर वो दो टुकड़ों में बांटा जा सकता है और जब उनको मल्टीप्लाई करेंगे तो रिक्वायर्ड डिटर्मिनेंट आ जाएगा और जो दो टुकड़े हैं वो इजीली सॉल्वेबल होंगे। इसका एक पूरा column zero, answer zero. So the answer of this determinant is zero. I believe you have understood it, you can write it in your notebook. तो ये हमारा आज का सवाल पहला नंबर। अब हम बढ़ते हैं दूसरे सवाल पे माय डियर स्टूडेंट्स।
दूसरा सवाल देखिए जरा, कहा जा रहा है कि a square plus x square A B minus c x A C plus b x A B plus c x b square plus x square B C minus a x A C minus b x B C plus a x C square plus x square एक डिटर्मिनेंट के स्क्वायर में लिखा गया है ना। हमने प्रूव करना है कि ये वाला डेट एक डिटर्मिनेंट के स्क्वायर में लिखा गया है। फिर आप दो मिनट लीजिए, सोचिए, मैं जरा चुप होता हूं, आप दो मिनट लीजिए। अब कई बच्चे सोच रहे होंगे कि सर शायद ये भी दो डिटर्मिनेंट्स के प्रोडक्ट में लिखा जा सके, तो मैं कहूंगा हो भी सकता है भाई। फिर कई आप में से ये कहेंगे कि भाई सर ये तो सिमेट्रिक है नहीं, क्योंकि यहां पर और यहां पर चीज सेम नहीं आ रही, तो मैं कहूंगा कुछ और सोच लीजिए फिर। तो मेरे बच्चे लेट अस स्टार्ट कि भाई ये सवाल कैसे बनाएंगे। देखिए आज की ये जो एक्सरसाइज है, ये जो यूट्यूब क्लास लगाने का मेरा पर्पस ये है कि आप लोगों के दिमागों के दरवाजे खुले, आपका दायरा बड़ा हो। टीचर जो क्लासरूम में पढ़ा रहे हैं वो तो चलो ठीक है ही है, पर आप अपना विस्तार कीजिए, अपने दोस्तों से सवाल लाइए, क्वेश्चन निकालिए, यूट्यूब से क्वेश्चन निकालिए, तरह तरह के क्वेश्चन कीजिए। अगर आपने JEE लड़ना है तो ये काम करना पड़ेगा। Let us now come on to the question कि why this determinant is written as the square of another determinant. अब मेरे भाई एक प्रॉपर्टी जरा दिमाग में डालिए कि किसी के एडजॉइंट का डिटर्मिनेंट, सपोज करो एक मैट्रिक्स थ्री क्रॉस थ्री की है, हमने पढ़ा हुआ है कि एडजॉइंट का डिटर्मिनेंट इस डिटर्मिनेंट की पावर n माइनस वन, यानी एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट जो आ रहा है डिटर्मिनेंट ए का स्क्वायर आ रहा है, है ना जी, है ना जी। तो ये दिमाग में क्यों आया? क्योंकि मैंने कहा यार ये जो ढांचा है ये कुछ इस प्रकार का महसूस हो रहा है कि एक तरफ एक डिटर्मिनेंट है और दूसरी तरफ डिटर्मिनेंट का स्क्वायर है, तो क्वेश्चन भी इसी तरह का है, एक तरफ एक डिटर्मिनेंट है दूसरी तरफ डिटर्मिनेंट का स्क्वायर है, तो शायद ये कहीं ऐसा तो नहीं बिहेवियर कि ये ए है और ये एडजॉइंट ए है, है ना जी। तो लेट अस सी कि भाई मैं कितना सही सोच रहा हूं और क्या सच में ये है। एक काम करते हैं, इसको ना उठा के हम दूसरी तरफ ले जाते हैं। लीजिए, अब, अब मेरे भाई सपोज कीजिए ये एक मैट्रिक्स बना देते हैं हम, ये वाली जो राइट साइड में ये जो डिटर्मिनेंट है इसकी एक मैट्रिक्स बना डालते हैं। अब जरा इस मैट्रिक्स के एडजॉइंट पे नजर डालते हैं, इसके एडजॉइंट पे नजर डालते हैं। अब प्रभु एडजॉइंट क्या होता है? एडजॉइंट होता है कोफैक्टर्स द्वारा बनाई गई मैट्रिक्स का ट्रांसपोज। तो हर एलिमेंट की जगह उसके कोफैक्टर रखते हैं और फिर बाद में ट्रांसपोज कर देंगे। ठीक है जी, मैं थोड़ा इसको बड़ा बड़ा लिखता हूं। हर एलिमेंट की जगह उसके कोफैक्टर रखेंगे, बाद में उसका ट्रांसपोज कर देंगे, बाद में उसका ट्रांसपोज कर देंगे। तो plus minus plus minus plus minus plus minus plus, जनाब जरा देखिए ये, ये गया, ये गया, x square plus a square, x square plus a square, ये गया, ये गया, minus c x minus a b, minus c x minus a b, ये गया, ये गया, a c minus b x, a c minus b x, है ना, है ना, है ना। अब इसी प्रकार से एक और निकाल देता हूं, ये गया, ये गया, c x minus a b, c x minus a b, है ना जी। अब जरा आप चेक कीजिए जरा, x square plus a square match, ये माइनस अंदर गया तो ये बन रहा है c x plus a b, और क्योंकि ट्रांसपोज लेना इसने नीचे उतरना है तो c x plus a b, ये है a c minus b x, ये जब ट्रांसपोज करेंगे तो a c minus b x इधर उतरना है। तो मेरी जो शंका थी वो सच साबित हुई कि भाई ये तो स्ट्रक्चर ऐसा ही है कि एक तरफ एडजॉइंट का डिटर्मिनेंट है, दूसरी तरफ डिटर्मिनेंट का स्क्वायर है। तो हेंस प्रूव्ड, हेंस प्रूव्ड कि भाई ये जो चीज है, ये जो चीज है मेरे भाई, ये जो चीज है ये इस मैट्रिक्स का एडजॉइंट है, और एड, और ये थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर की है, और एडजॉइंट का डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट की पावर एन माइनस वन, यहां पे एन थ्री है, तो हेंस प्रूव्ड हो गया, हेंस प्रूव्ड हो गया। तो अब भाई आप अपनी कॉपी में, अपने दिमाग में ये छापिए कि एक तरफ डिटर्मिनेंट हो, दूसरी तरफ डिटर्मिनेंट का स्क्वायर हो, तो और वो जो डिटर्मिनेंट दोनों तरफ है वो थर्ड ऑर्डर का है, तो भाई अक्सर JEE में ये कैरेक्टर मैट्रिक्स और उसके एडजॉइंट के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन होगा। बात दिमाग में जा रही है, दिमाग में जा रही है तो लिखिए, हम बढ़ते हैं आगे। तो दो सवाल आप बना चुके हैं, दोनों में जोर था, पहले में रादर ज्यादा जोर था कि भाई किस तरह से हमने दो टुकड़े बनाए पहले सवाल के। लिखे लिखे शाबाश।
चलिए आगे बढ़ते हैं to the next question boys and girls. मैं फिर आपको दो मिनट देता हूं इस सवाल को सोचने के लिए। कहा जा रहा है कि ये एक गंदा सा डिटर्मिनेंट इस गंदे से डिटर्मिनेंट के बराबर है। बनाइए जरा, शाबाश हो जाइए। I am giving you two minutes to solve this.
So students I am back, दो मिनट हो गए आपके पूरे। Let us सी क्या सोचा आपने। अब देखिए, कहा जा रहा है कि ये गंदा सा डिटर्मिनेंट और ये गंदा सा डिटर्मिनेंट दोनों बराबर हैं, तो भाई let us सी किस तरह से करेंगे। एक काम करते हैं, हम ना इसको एक्सपैंड करते हैं। मैं थोड़ा कलर थोड़ा चेंज कर लूं। ये अंदर अगर खोलोगे तो a square plus x square minus two a x, और इसको खोलें तो a square plus y square minus two a y, इसको खोलो तो a square plus z square minus two a z, इसको खोलो तो b square plus x square minus two b x, इसको खोलो तो b square plus y square minus two b y, इसको खोलो तो b square plus z square minus two b z, और ये, ये है मेरे भाई c square plus x square minus two c x, c square plus y square minus two c y and c square plus z square minus two c z. मैंने अभी तो भाई ये जो अंदर वाली चीज है इसमें आइडेंटिटीज लगा के खोल दिया है। अब let us सी हासिल क्या होगा। अब भाई एक मेरी स्टेटमेंट तो है कि भाई अक्सर डिटर्मिनेंट अगर गंदा हो और सिमेट्रिक हो तो दो टुकड़ों में बंटता है। ये गंदा तो जरूर है पर सिमेट्रिक नहीं लग रहा। पर शब्द देखिए, मैंने अपने शब्द बड़े केयरफुली बोलता हूं। अक्सर हो सकता है कि भाई अक्सर वाली बिरादरी में, कैटेगरी में ये ना फॉल करता, हो सकता है ये भी कोई दो टुकड़े हो। तो let us सी, जैसा मैंने कहा product of two determinant is a question which is usually asked in JEE Advanced, but there was an examination in JEE when uh, product of determinants question was asked in JEE Mains also. है, क्योंकि कलाकारी का खेल ना सबके बस की बात नहीं है, तो देखते हैं कैसे है। पर आप लोग मेरे स्टूडेंट हैं, आप लोगों के बस की बात है। देखिए जरा फिर क्या करते हैं। शायद ये दो टुकड़े बन रहे हैं, शायद ये दो टुकड़े बन रहे हैं। मैं पहले थोड़ी जगह बना लूं ताकि लिखना आसान हो जाए। चलिए अब भाई वन, मेरे को a square plus x square minus two x चाहिए।
देखिए आधा ये एक्स वाई से खेल रहा है, आधा ए बी सी से खेल रहा है, आधा एक्स वाई जेड से खेल है, आधा ए बी सी से खेल है। तो मैं कोशिश करता हूं कि एक डिटर्मिनेंट में एक्स वाई जेड रखता हूं, एक डिटर्मिनेंट में ए बी सी रखता हूं और शायद मैं कामयाब हो जाऊं। तो मेरे बच्चे वन टू एक्स और एक्स स्क्वायर, ठीक होगी बात। और यहां पर सपोज कीजिए ए स्क्वायर माइनस ए और वन। जरा देखिए इसको इस बिरादरी से इस तरीके से मल्टीप्लाई करेंगे तो a square minus two a x plus x square, a square minus two x plus x square, क्या मैं कामयाब हो गया? यस, पहला एलिमेंट बनाने में कामयाब हो चुका हूं मैं। अब अब भाई अगर एक बन गया है तो दूसरा तो ऑटोमेटिक बनेगा। इधर पक्का बी स्क्वायर और यहां माइनस बी और वन आया होगा, इधर माइनस सॉरी इधर c square c square minus c और वन आया होगा। लेट अस सी क्या ये सही है कि नहीं। C square minus two c minus two c x plus x square, c square minus two c x plus x square और b square minus two b x plus x square. तो मैं जो सोच रहा था मैं उसमें कामयाब हो चुका हूं प्रभु, जो सोच रहा था उसमें मैं कामयाब हो चुका हूं। ये तीन एलिमेंट इस तरह से मल्टीप्लाई करने पे आ रहे हैं। तो भाई आपके जो हार्ड ड्राइव है उसमें ये बात आप अक्सर वाली रखिएगा कि जरूरी नहीं है कि कोई चीज सिमेट्रिक ही होगी, वही दो टुकड़ों में बटेगी। ये देखिए ये भी बांट दी मैंने दो टुकड़ों में। अब भाई जब एक बन जाए ना तो सिमेट्रिकली दूसरा होगा। यहाँ पक्का वन आया होगा, यहाँ टू वाई, यहाँ पे वाई स्क्वायर, यहाँ पे वन, यहाँ पे टू जेड, यहाँ पे z square. Let us see कि I am writing correct और not. A square minus 2ay plus y square, a square minus 2ay plus y square, b square minus 2by plus y square, b square plus minus 2by plus y square, c square minus 2cy plus y square, c square plus, plus minus 2cy plus y square. This is a square minus 2az plus z square. ये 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 मैच मानते हैं। तो भाई किसी तरह से ये जो लेफ्ट हैंड साइड वाला डेट है मैं इसको दो टुकड़ों में लिख पाया हूं भाई साहब, दो टुकड़ों में लिख पाया हूं। अब अब हमारा प्रश्न ये थोड़ी ना था कि इस डेट को दो टुकड़ों में लिखो, क्वेश्चन तो था कि इस डेट को इस डेट के बराबर प्रूव करो। तो अब देखते हैं कि उस कड़ी को किस तरह से मैं जोड़ता हूं। आप इतनी बात तो मेरे ख्याल से फॉलो कर रहे होंगे। कल जब क्लास में आएंगे मैं पूछूंगा, रेडी रहिएगा। आपको पता ही है, नहीं तो मैं पीछे पड़ जाता होता हूं।
अच्छा, अब मैं ये आप समझ गए कि भाई मैंने इस डेट को दो टुकड़ों में लिखा, मैं थोड़ी सफाई कर दूं ताकि मेरे पास जगह बच जाए। हाँ जी, अब भाई ये जो दो टुकड़े हैं इनको जरा इधर लेके आते, आओ जी आओ। अब प्रभु आपने ये तो प्रूव कर दिया कि ये दो टुकड़ों के प्रोडक्ट में है, अब मैंने इसको प्रूव करना है कि तू इसके बराबर है, है ना जी। तो भाई आपने फिर भेजा चलाना है, किस तरह से करेंगे जरा आप देखिए, स्ट्रक्चर देखिए, इसको खोलिए जरा मन में, इसको खोलेंगे, a plus A plus B का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B. ये पहला ऑब्जेक्ट, पहला ऑब्जेक्ट ये बन रहा है। तो अगर मैं यहां से ऐसी चीज बना पाया तो मैं कामयाब हो जाऊंगा। तो देखते हैं जो भगवान की इच्छा, बाकी तो प्रभु ही मदद करते हैं। अब भाई एक तो सिचुएशन ये है कि यहां पे पॉजिटिव है, ठीक है जी, तो ये नेगेटिव जो है ये गड़बड़ कर सकता है। तो हम खेलते हैं जरा, let us see how can we do that. My dear friends, one two x x square, one two y y square and one two z z square. मैं ये सेकंड रो में से नेगेटिव कॉमन ले रहा हूं, सेकंड रो में से नेगेटिव कॉमन ले रहा हूं, ठीक है जी। मैं इसको थोड़ा मिटा देता हूं, जगह बन जाए मेरे पास। नेगेटिव कॉमन ले लिया और मैंने ये बाहर करके लिख दिया है, ठीक है जी। मैं कलर चेंज कर लेता हूं, ये नेगेटिव बाहर करके लिख दिया है, ठीक है जी। और अब देखिए स्ट्रक्चर सोचिए, आपको चाहिए ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर जो है वो एक्स स्क्वायर है, तो मतलब जब आप इस तरह से मल्टीप्लाई करेंगे इस जगह में ए स्क्वायर आना चाहिए ताकि एक्स स्क्वायर और ए स्क्वायर मल्टीप्लाई होकर ये बन जाए। और ये वन है, इस तरफ वन आना चाहिए ताकि वन इंटू वन मल्टीप्लाई होकर वन बन जाए, और टू एक्स बीच में यहाँ पे ए आना चाहिए। तो मेरे पास एक प्रॉपर्टी है कि कंसेक्टिव रोज और कॉलम्स को इंटरचेंज करने पे निशान का फर्क पड़ जाता है। तो मेरे भैया वही चीज का खेल रचने लगे हैं, चलिए आइए रचते हैं। ये नेगेटिव कॉमन निकाल के मैंने यहां निकाल लिया था। अब भाई वन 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 को किया इधर, इसको किया नीचे, बाहर क्या लगेगा माइनस। अब वन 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 इधर आ गया हुआ है, वन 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 को किया ऊपर, वन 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 को किया ऊपर, A square B square C square को किया नीचे, बाहर क्या लग गया फिर माइनस, तो वो माइनस और माइनस एडजस्ट हो गए। अब वन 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 जो हो गया है वो सबसे ऊपर आ गया है, वन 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 सबसे ऊपर आ गया है।
अब A square B square C square ये बीच में आ गया हुआ है और ए बी सी इधर आ गया हुआ है। क्या हम सही जा रहे हैं? जा रहे हैं ना? तो भाई एक और इंटरचेंजिंग कर देते हैं, ए बी सी चल ऊपर, ए स्क्वायर बी स्क्वायर चल नीचे, तो बाहर एक माइनस लगेगा, ये वाला माइनस फिर कंज्यूम हो गया, ये वाला माइनस फिर कंज्यूम हो गया। अब ए बी सी आ गए ऊपर, A square B square C square चले गए नीचे। Am I right? Now my dear friend, somehow मैंने लेफ्ट हैंड साइड वाले डिटर्मिनेंट को दो टुकड़ों में लिखा और दूसरे टुकड़े की मैंने कुछ एडजस्टमेंट्स की। अब जरा आप मल्टीप्लाई कीजिए और देखिए क्या टारगेट अचीव हुआ कि नहीं हुआ। इसको इससे one plus two x plus A square x square, one plus two x plus A square x square match, one plus two b x plus x square b square match, one plus two c x plus c square x square match, match match match, hence proved, hence proved मेरे बच्चे, हेंस प्रूव्ड। तो दिमाग में आपके ये जाना चाहिए सवाल किस तरह से किया है, टैलेंटेड बनिए, सवाल निकाला कीजिए, पढ़ते जाइए, शाबाश। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। स्क्रीन आपके सामने है, चलिए सवाल बनाएंगे हम अगला। For what values of P and Q the system of equations this, this, this has unique solution, infinitely many solution, no solution. ये तो सवाल आसान है मेरे बच्चे, ये सवाल तो बहुत आसान है, बनाइए, दो मिनट दिया आपको। For what values of P and Q, ये कैसा सिस्टम है? ये तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल वाला सिस्टम है। कहता कि बताइए P और Q, यहाँ P बैठा है यहाँ Q बैठा है, P और Q की कौन कौन सी वैल्यूज के लिए इस सिस्टम का यूनिक, इनफाइनाइट और नो सॉल्यूशन है। बहुत जल्दी कर दीजिए, शाबाश।
इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो अल्फा प्लस। चलिए भाई दो मिनट का समय समाप्त, हम करेंगे आगे। भाई for what values of P and Q the system of equations have, the system of equations have unique solution. तो मैट्रिक्स मेथड से हम इसको सॉल्व करते हैं, ए एक्स इक्वल टू बी, जहां पे ए मैट्रिक्स कौन सी होगी, कोएफिशिएंट की मैट्रिक्स, कोएफिशिएंट कौन से बन रहे हैं, one one one, one two two, one three, one three P. X matrix कौन सी बन रही है, एक्स वाई जेड, और बी मैट्रिक्स कौन सी बन रही है, सिक्स टेन और क्यू, है ना जी। अब यूनिक सॉल्यूशन, यूनिक सॉल्यूशन कब होता है, जब डेट क्या होता है, नॉन जीरो। इसका फटाफट आप डेट निकालिए, two P minus six minus one P minus three plus one two minus two, this must not be equal to zero gentleman. This is two P minus six minus P plus three must not be equal to zero. यहां से आ गया P must not be equal to three. तो भैया यूनिक सॉल्यूशन के लिए तो P पे तो फर्स्ट क्लास कंडीशन आ गई है कि P three नहीं होना चाहिए, बाकी भाई Q तेरा लेना देना नहीं है, P बस थ्री नहीं होना चाहिए, डिपेंडेंसी Q के ऊपर नहीं है। तो आपको पहले सवाल का उत्तर क्या हुआ कि P three नहीं होना चाहिए और Q जो मर्जी, P तो थ्री नहीं होना चाहिए, Q जो मर्जी, ठीक होगी बात। और दूसरे के लिए अब ये हम हटाते हैं। अब मेरे भाई उसने कहा कि इनफाइनाइट सॉल्यूशन और नो सॉल्यूशन की क्या कंडीशन होगी। भाई हमारा जो डेट आया, एक मिनट हम उसको आ, क्या कर रहे थे, हमारे पास आया था कि P must not be equal to 3, है ना। ये आया for which solution, for which solution gentleman, ये आया फॉर यूनिक सॉल्यूशन। अब उसने कहा नो सॉल्यूशन भी होना चाहिए, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन भी होना चाहिए। नो सॉल्यूशन के लिए क्या होगा, नो सॉल्यूशन के लिए हमें adjoint A into B not zero होना चाहिए और इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन के लिए एडजॉइंट इंटू बी किसके बराबर होना चाहिए, जीरो के बराबर होना चाहिए। हमने डेट ए देखा, नॉन जीरो कब था, डेट ए नॉन जीरो था जब पी थ्री नहीं है, तो डेट ए जीरो कब होगा, जब पी कितना होगा थ्री। तो भाई ये जो नो सॉल्यूशन वाला केस है, नो सॉल्यूशन वाला केस है और जो इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन वाला केस है उसके लिए मेरे पास जो डेट है वो जीरो होना चाहिए। मतलब इन दोनों के लिए P की तो वैल्यू पक्का थ्री होनी चाहिए, दोनों के लिए P की वैल्यू तो थ्री होनी चाहिए। अब Q की वैल्यू निकालने के लिए आपको एडजॉइंट A को B से मल्टीप्लाई करना होगा और ये दो कंडीशनों को चेक करना होगा। तो लेट अस सी क्या हम सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। अब मेरे भाई एडजॉइंट निकालते हैं हम इस क्वेश्चन का। Adjoint plus minus plus minus plus minus plus minus plus, इसका ट्रांसपोज, ये गया ये गया, ये कितना बन रहा है। एक तो हमने पता लगा लिया कि P थ्री होना चाहिए, तो जहां जहां P है ना वहां पे तो मैं थ्री रख देता हूं, ठीक है जी। तो भाई ये गया ये गया भैया, ये गया ये गया, है ना। अब ये गया ये गया, ये कितना बन रहा है, सिक्स माइनस सिक्स जीरो, ये गया ये गया थ्री माइनस थ्री जीरो, ये गया ये गया टू माइनस टू जीरो, ये गया ये गया ये गया ये गया थ्री माइनस टू वन, ये गया ये गया थ्री माइनस टू, ये गया ये गया थ्री माइनस टू वन, ये गया ये गया थ्री माइनस वन टू, ये गया ये गया टू वन, ये गया ये गया वन, ये गया ये गया टू, ये गया ये गया वन, ठीक है जी। ये मेरा एडजॉइंट आ गया zero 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 minus one two minus one one minus two one. इसको हम बी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं, बी मैट्रिक्स है सिक्स टेन एंड क्यू, जरा मल्टीप्लाई कीजिए तो ये आएगा आपके पास माइनस टेन प्लस क्यू, ये आएगा आपके पास ट्वेंटी माइनस टू क्यू और ये आएगा आपके पास minus ten plus Q. Gentleman no solution के लिए एडजॉइंट ए इंटू बी जीरो नहीं होना चाहिए, इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन के लिए एडजॉइंट ए इंटू बी जीरो होना चाहिए। तो यहां से अगर आप देखिए तो Q टेन आ रहा है एडजॉइंट ए इंटू बी जीरो करने के लिए। Q की वैल्यू अगर टेन भरेंगे तो ten minus ten zero, twenty minus twenty zero, ten minus ten zero, तो मतलब Q आ रहा है टेन। किसके लिए? इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन के लिए। तो इनफाइनाइट मैनी सॉल्यूशन का आंसर आया P थ्री होना चाहिए, Q टेन होना चाहिए, और नो सॉल्यूशन का क्या आंसर आएगा कि P थ्री होना चाहिए और Q नॉट टेन होना चाहिए। तो भैया यही तो प्रश्न था कि बताइए P और Q की क्या वैल्यूज होंगी जिसके कारण इसका यूनिक, इनफाइनाइट और नो सॉल्यूशन आएगा। तो आप ये आसान बहुत हल्का सवाल था, आप लिख सकते हैं।
Now hopefully ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया। हम अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो देखिए क्या कहा जा रहा है कि if a square plus b square plus c square अगर माइनस टू है तो एंड एफ एक्स जो है वो ये है, एक डिटर्मिनेंट है, तो बताइए एफ एक्स कितने डिग्री का पॉलिनोमियल है। तो बहुत आसान है ये तो सवाल, हल्का ही है। करिए जरा, दो मिनट का समय दिया आपको कि अगर a square plus b square plus c square minus two है और एफ एक्स ये है तो एफ एक्स कितनी डिग्री का पॉलिनोमियल है। मतलब हमने ए स्क्वायर प्लस, अच्छा एक बात तो ये आपको अटपटी लग रही है क्या, a square plus b square plus c square minus two, तीन स्क्वायरों का सम नेगेटिव आ रहा है, इसका मतलब ये जरूरी नहीं है एबीसी रियल होंगे, कुछ इमेजिनरी ऑब्जेक्ट हो सकते हैं। तो बनाइए, दो मिनट का समय दिया आपको। कमेंट्स में लिखते भी जाइए कि समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा, कोई आवाज का इशू तो नहीं है किसी को, वो भी लिखते जाइए ताकि अगली क्लास में ये गड़बड़ियां खत्म हो जाएं। हमारा फर्ज है पढ़ाना, टेक्नोलॉजी तो सीख ही लेंगे हम लोग, ठीक है ना। बनाओ फिर, शाबाश शाबाश। तो आपको क्या क्लास में कराता होता हूं मैं कि कॉलम्स को ऐड करके देखिए, रोज को ऐड करके देखिए, कुछ फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा। रो टू में row two minus row one, row three में row three minus row one, C two में C two minus C one, C three में C three minus C one, फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं सवाल कि भाई तू किसके कितनी डिग्री का पॉलिनोमियल है, भाई तू कितनी डिग्री का पॉलिनोमियल है। तो मेरे भाई अगर आप इस चीज पे नजर फरमाए, गौर फरमाए, तो a square plus b square plus c square, तो अगर मैं कॉलम वन में कॉलम टू कॉलम थ्री ऐड करूंगा तो मेरे पास a square x b square x c square x बन जाएगा, बन रहा है। इधर भी देखिए a square x b square x c square x, a square x b square x c square x, यहाँ पे एक्स, plus x plus one, मतलब टू एक्स प्लस वन भी बन रहा है, इधर भी एक्स इधर भी x plus one, two x plus one बन रहा है। तो भैया ये तो अगर तीनों कॉलम को ऐड कर दीजिए, कॉलम वन में कॉलम टू कॉलम थ्री ऐड करेंगे तो मेरे भाई हमारे पास क्या बनेगा, x plus x two x plus x common a square plus b square plus c square, two x plus, सही जा रहा हूं ना मैं, टू एक्स प्लस वन भी आएगा साथ में ना, वन भी आएगा। ध्यान से देखिए, ये एक वन भी है, ये एक्स है, ये एक्स है, टू एक्स, और यहाँ पे x times a square plus b square plus c square plus one है, two x plus x times a square plus b square plus c square plus one है, है ना जी। तो बाकी कॉलम तो हमने छेड़े ही नहीं है, ठीक है जी। जरा देखिए a square plus b square plus c square हमारे पास नेगेटिव ऑफ टू है, तो ये negative two x positive two x cancel out हो गए, तो भैया इस तरफ तो वन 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 ही बच गया, तो ये मैं उड़ाने लगा हूं, यहाँ पे वन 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 बच गया, तो ये वन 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 बच गया है, ठीक है जी। तो वन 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 बच गया। इसको जरा देखिए, ये x plus b square x है और ये x plus c square x है, ये है जी one plus b square x, ये है x plus c square x, ये है x plus b square x, ये है one plus c square x। ठीक होगी बात। अब जरा इसको हम ओपन अप करेंगे। वन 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 हो तो क्या करते होते हैं, रो टू में row two minus one, row three में row three minus one, row two पे row two minus row one, row three पे रो थ्री माइनस रो वन। तो भाई पहली रो को आपने छेड़खानी की नहीं, पहली रो की छेड़खानी हमने बिल्कुल नहीं की। हाँ जी, इसमें से ये माइनस किया, वन में से वन माइनस किया जीरो, इसमें से ये माइनस किया b square x, b square x cut गया, ये आ गया वन माइनस एक्स, इसमें से ये माइनस किया दोनों सेम है जीरो, इसमें से ये माइनस किया वन में से वन माइनस किया जीरो, इसमें से ये माइनस किया दोनों सेम है जीरो, इसमें से ये माइनस किया दोनों, ये ये दोनों सेम नहीं है, c square x c square cut गया वन माइनस एक्स आ गया। भैया ये कौन सा ट्रायंगुलर बन रहा है, ये अपर ट्रायंगुलर बन रहा है, प्रिंसिपल डायगोनल के नीचे वाले जीरो, अपर ट्रायंगुलर का आंसर क्या होता है, product of principal diagonal elements, ये कितना बन गया वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर। ये कैसी पॉलिनोमियल है, ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, उसने कहा था डिग्री कितनी, डिग्री दो आ गई जी, आंसर डिग्री कितनी आ गई दो, and this is our answer. ये तो बहुत ही हल्का मेंस लेवल का सवाल है ना, मेंस लेवल का सवाल। कमेंट में लिखते जाइए कि समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा, कल मैं पूछूंगा सारे, ठीक है जी। मार्केट में जितने एबीसी टीचर्स के स्टूडेंट हैं उड़ा डालिए सबको, बताइए कि वीएमसी के स्टूडेंट्स हैं। पढ़ो पढ़ो शाबाश, दिन रात पढ़ो, सवाल निकाला करो यार दोस्तों से, ला मैं बनाता हूं सवाल, किसी से ना निकले मेरे पास लाइए, मैं बनाऊंगा सवाल। पढ़ते जाओ शाबाश।
तो भाई होपफुली आपके दिमाग में चले गए हैं। हम एक काम करते हैं, रीकैप कर लेते हैं, क्योंकि कुछ वैसे मेरे को आए हैं कि आवाज थोड़ी क्रैक कर रही है, तो कुछ नहीं होता, आवाज का क्या है, दिमाग चलना चाहिए। हाँ जी, पहला सवाल था ये वाला, ये तो थोड़ा अच्छा क्वेश्चन था कि यार बता मेरा आंसर जीरो क्यों है। तो मैंने आपको कहा था अगर डिटर्मिनेंट सिमेट्रिक हो और गंदा हो तो अक्सर दो टुकड़ों में बंटता है। तो यहाँ पे टू को मद्देनजर रखते हुए देखिए हो क्या रहा है, देखिए बड़ा इंटरेस्टिंग है ना। <clears throat> Alpha plus beta two times alpha plus beta gamma plus delta, ये कब आता है? जब alpha plus beta gamma plus delta से मल्टीप्लाई और gamma plus delta alpha plus beta से मल्टीप्लाई हो, ऐड हो जाए, है ना। अब ये two alpha beta gamma delta कब आएगा? जब अल्फा बीटा गामा डेल्टा से मल्टीप्लाई, गामा डेल्टा अल्फा बीटा से मल्टीप्लाई ऐड हो जाए, two alpha beta gamma delta आ जाएगा। ये देखिए alpha beta gamma plus delta से multiply, gamma delta alpha plus beta से मल्टीप्लाई हुआ, तो भाई इसके टुकड़े मैंने बना दिए कैसे, one one zero one one zero, ये मल्टीप्लाई किया, ये मल्टीप्लाई किया, टू आ गया। मेरे को चाहिए alpha plus beta gamma plus delta, ये मैंने gamma plus delta alpha plus beta रखा, तो ये कितना बना, gamma plus delta plus alpha plus beta, ये मैच हो गया, यहाँ पे आ गया gamma delta plus alpha beta, ये मैच हो गया। अब इसको इससे किया, यहाँ पे पुठा कर दिया, इधर और उधर का ऑर्डर उल्टा रखा है ताकि मेरी चाहत पूरी हो जाए और सवाल हो जाए। चलिए नेक्स्ट, बहुत बढ़िया सवाल था। एक तरफ डिटर्मिनेंट, एक तरफ डिटर्मिनेंट का स्क्वायर, ये तभी होता है जब मेरे प्रभु एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट ए की पावर एन माइनस वन वाली प्रॉपर्टी और डिटर्मिनेंट थर्ड ऑर्डर का हो तो एन माइनस वन टू बन जाएगा। तो ये डिटर्मिनेंट और ये मैट्रिक्स रही होगी, ये उसका एडजॉइंट होगा, यहां से आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट, बहुत बहुत ही जबरदस्त ब्यूटीफुल क्वेश्चन था, ऑल्दो सिमेट्रिक नहीं था भैया, फिर भी दो टुकड़ों में बांटा गया और किस तरह से इसको इस स्थिति में पहुंचाया गया, स्किल है। अगला सवाल कि भाई system of system of equations है, थ्री इक्वेशन थ्री वेरिएबल, कहता कि भाई नो सॉल्यूशन कब होगा भैया, नो सॉल्यूशन कब होगा, यूनिक सॉल्यूशन कब होगा, इन्फिनाइट सॉल्यूशन कब होगा। तो थ्योरी है, थ्योरी लगाइए, मौज मनाया। चलिए आगे, लास्ट में है A square plus B square plus C square minus two F X, ये डिटर्मिनेंट दिया था, कहता था कितने डिग्री का पॉलिनोमियल है, ये तो हमारा सीधा सीधा ही हो गया, तीनों कॉलम को ऐड किया, वन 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 बन गए, वन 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 आ तो रो टू में row two minus one, row three में row three minus row one, और फिर हमने इसको सॉल्व कर दिया। तो भाई पांच सवाल हमने बनाए हैं, अक्सर हम ये क्लासेस लगाते रहेंगे। कल मिलेंगे सुबह सुबह, कल कंपटीशन क्लास अपने टाइम पे है सुबह दस बजे, ठीक है जी, और टेस्ट भी है, पढ़ते जाओ, शाबाश, बाय बाय।